अपने बायानों को लेकर हमेशा ही सुर्ख्यों में रहने वाले बीजेपी के फायर ब्रांड निता और केंद्रियमंत्री गिरिराज सिंग अपने संसदिये छेत्र बेगु सराय पहुचे हुए हैं यहां मीडिया से उन्होंने बात करते हुए कश्मीर से धारत 370 और 35 से हटाने के बाद कॉंग्रेस वामपंथी दलो और पाकिस्तान पर जमकर हमला बोला है उन्होंने कहा है कि कॉंग्रिस पाकिस्तान के इशारे पर बोलती है या पाकिस्तान कॉंग्रिस की बात बोलता है दोनों की भाचा एक है ये बात समझ में नहीं आता है कि बर्सों से मांग थी कि एक देश एक कानून तो मैं समझता हूँ कि 375 हटने के बाद यूटी बनने के बाद अब एक देश एक कानून बन गया है देश के सावा सौ करोर लोगों की 135 करोर लोगों की मांगों को भारत की शरकार ने पूरा की है अब कश्मीर के विकास को हम उनुचाई पर ले जाएंगे जो कश्मीर प्राकृतिक दिस्टिय से पुर्ण च्षमता प्राकृतिक च्षमता है उसमें एक तरफ विकास करेंगे दूसरे तरफ समाजिक समरस्ता भी रहेगी और एक देश चे कानूं की मांग पूरा हो गया जो लोग विरोध कर रहे हैं चाहे बामपंती हों चाहे कांग्रेश हों चाहे गुलाम नभी हों इनको सोचना चाहिए गुलाम नभी आजाद कभी अलगाव वादियों से गले मिलने वाले उन्हीं के पाटी के नेता या उनकी जुबान उस समय उनकी जुबान चुप क्यों हो जाती थी पाकिस्तान का राग अलापत है समझ में नहीं आता है कांग्रेश पाकिस्तान के इशारे पर बोलता या पाकिस्तान कांग्रेश के इशारे पर बोलता ये समझ में नहीं आ रहा है दोनों की भासा एक है भारत की ताकत है रा राष्टबाद और आज देश के तमाम 1500 करोर 130 करोर लोगों ने एक साथ हावाज लगाया है भारत के साथ है भारत की शरकार ने 370 को हटाया 35 को हटाया एक राष्ट एक कानुब और अक्साई चीन पर भारत का अभिन अंग है असकाई चीन और पियो के यह भी हम आज नहीं तो कल भारत का हिस्सा होगा 200 पर तेशक पाकिस्तान राद में को बैपारी समन्त हों ने का अब जिसको जो धंकी देना हो दे लेकिन हम अपने अधिकारों को नहीं चोग सकते इसके पहले ट्वीट में उन्होंने लिखा कश्मीर से अनुचे 370 हटाये जाने का विरोध करने वालों को हिंदुस्तान के तिहास में अलगावादी चेहरा कहा जाएगा इससे सिद्ध होता है कि वो हिंदुस्तान को एक नहीं देखना चाते वो भारत के भविश्य के भी दुश्मन है 370 से कश्मीरियों का भला नहीं हुआ बस अलगावादी पर भी आपको बता दी कि संसद ने मंगलवार को जम्मू कश्मीर को विशेश दर्जा संबंदी अनुछे 370 के अधिकतर परवधानों को समाप्त करने के प्रस्ताव संबंदी संकल्प को मंजूरी दे दी थी बेगु सराय से सौरप कुमार दिहार तक प्रस्ताव